Hello friends, welcome to my YouTube channel. दोस्तों, आज का जो मेरा वीडियो है वो स्पेशली पेरेंट्स वीज़ा के लिए है। Parents super visa, long term stay visa parents के लिए। उसमें कुछ अपडेट्स आए हैं नए, वो अपडेट क्या है मैं आपको बताता हूँ। चलिए वीडियो को मैं शुरू करता हूँ बिना ज़्यादा आपका टाइम लिए। पहले जो अगर आप Canada हो, पीआर हो या सिटीजन हो, आप अपने पेरेंट्स को लॉन्ग स्टे के लिए बुलाना चाह रहे हो, पहले तो उसका जो स्टे था वो 2 साल का के अंदर पेरेंट्स को वापस जाना होता था, लेकिन अब जो स्टे है वो 5 साल तक का हो गया। 5 साल के अंदर अंदर उनको अपनी कंट्री वापस आना होता है। लेकिन जो इनकम लेवल था वहाँ के जो कैंडिडेट जो बुला रहा है अपने पेरेंट्स को, ग्रैंड पेरेंट्स को, जिसको हम बोलते हैं low income cut off, LICO level, वो जो पहले अगर आप सिंगल वहाँ रह रहे हो तो बेसिक जो आपके लिए 1 ईयर की annual income as per notice of assessment है वो 25,920 कैनेडियन डॉलर थी, जो कि अब 27,514 हो गई है। और अगर आप अपने सिंगल पेरेंट को बुला रहे हो, माता या पिता किसी को भी बुला रहे हो, तो आप 2% काउंट होगे, तो आपके अकॉर्डिंग जो आपकी इनकम वो काउंट होगी 34,254, 34254। और अगर आप दोनों पेरेंट्स को बुला रहे हो तब आपकी इनकम का लेवल होना चाहिए मिनिमम 42100। एंड अगर आप अपने किसी एक्स्ट्रा दादा दादी नाना नानी किसी को भी बुला रहे हो तो आप 1 और 3 बंदों को इनवाइट कर रहे हो सुपर वीज़ा पे, तो इनकम का लेवल रहेगा 51128। जो इनकम लेवल अभी अभी इंक्रीज़ किया है गवर्नमेंट ने वहाँ की इन्फ्लेशन रेट को देखते हुए। तो अगर आप भी किसी भी तरह की अपने पेरेंट्स की फ़ाइल लगा रहे हो या लगाना चाहते हो तो आप हमसे कंसल्ट कर सकते हो कि कैसे विजिटर वीज़ा या पेरेंट्स वीज़ा के ऊपर अपने फैमिली मेम्बर्स को, अपने लाइक पेरेंट्स, ग्रैंड पेरेंट्स को आपने Canada में बुलाना है। आज की वीडियो को मैं ज़्यादा लंबा ना करते हुए जो नीचे इसका चार्ट है लो इनकम कट ऑफ का, वो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक वगैरह दे दूंगा। अगर आपको कोई भी किसी भी तरह की भी हेल्प चाहिए अपने पेरेंट्स के वीज़ा लगाने में, सुपर वीज़ा या विजिटर वीज़ा या किसी भी तरह का वीज़ा लगाने में हेल्प चाहिए, तो नीचे हमारा नंबर फ्लैश कर रहा है, आप इसके ऊपर कमेंट कर सकते हो, आप हमें कांटेक्ट कर सकते हो, हमारे ईमेल आईडी पे कांटेक्ट कर सकते हो। लेकिन प्लीज़ जो मेरा चैनल है ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करो, अपने फ्रेंड्स को भी बोलो कि मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और अपना बेल बटन आइकन ऑन कर दो, ताकि जब भी कोई मेरा नया नोटिफिकेशन आए आपको आपका उसके नोटिफिकेशन मिल सके नई वीडियो का। Thank you, bye bye.